हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पाइला का NERVOUS SYSTEM देखेंगे। तो पाइला का जो NERVOUS SYSTEM है ये एक लॉन्ग क्वेश्चन में भी आता है और जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है आपके तो उसमें डाई डिसेक्शन के लिए भी आपको दिया जाता है। पाइला का NERVOUS SYSTEM की दिखाई और ब्लैक पेपरिंग करिए। तो आज हम लोग पाइला का NERVOUS SYSTEM देखेंगे। पाइला आप जानते हैं स्नेल, जो कहाँ पे पाए जाते हैं, नदी, तालाब, पोखरों, कुछ मैरीन भी स्पीसीज उनकी होती है। पाइला को और भी क्या बोला जाता है, एप्पल स्नेल बोला जाता है। तो आज हम लोग देखते हैं NERVOUS SYSTEM of Pila globosa या एप्पल स्नेल। तो आपको क्या-क्या चीज़ें इसमें NERVOUS SYSTEM में आ, रहती हैं। एक तो गैंग्लियन आपको निकालने होंगे, फिर जो गैंग्लियन जो अगर आ, जुड़े हुए हैं जिनसे निस, आ, जिस नर्व से जुड़े होते हैं उन्हें उनको निकालना होगा, यानी जो है कनेक्टिव निकालने होंगे और कमिश्योर निकालना होता है। तो NERVOUS SYSTEM में क्या चीज़ हम लोग को देखनी है, तीन चीज़ें देखनी है। एक तो गैंग्लियन, दूसरा क्या कनेक्टिव और तीसरा क्या कमिश्योर। तो पाइला जो ग्लोबोसा होता है उनमें आपके गैंग्लियन कितने हैं, फाइव गैंग्लियन होते हैं। कौन-कौन से, cerebral ganglion, buccal ganglion, uropodal ganglion, supraintestinal ganglion, visceral ganglion. तो कौन-कौन से हो गए गैंग्लियन, चार गैंग्लियन हो गए। कौन-कौन से आपका cerebral ganglion, buccal ganglion, uropodal ganglion, supraintestinal ganglion, visceral ganglion. अब इनकी पोजीशन कहाँ कहाँ होते हैं ये, तो सेरिब्रल गैंग्लियन ये कितने होते हैं, एक जोड़ी यानी वन पेयर होता है। और कहाँ पे होता है, बकल मास के डोर्सल लेटरल साइड में त्रिभुज के आकार का होता है। बकल मास जो है, बकल मास उसमें एक रेडुला रहता है। रेडुला में क्या तीत होते हैं, काइटिनस तीत होता है, जिस पे जब पाइला खाता है तो उस पे क्रैश करते हैं। जितने भी ये हर भी जो प्लांट हैं तो उन पे वो क्रैश करके काटने काम करते हैं। तो एक दांत भी उनके रेडुला पे लगे रहते हैं। तो वो बकल मास के डार्सोलेटरल साइड में स्थित होते हैं। बकल गैंग्लियन कहाँ पे होते हैं, इनकी क्या पोजीशन है। बकल गैंग्लियन जो है एक जोड़ी छोटी त्रिभुजाकार गैंग्लियन है, यानी तिकोनी सी गैंग्लियन है जो कहाँ पे लगी रहती है, बकल मास तथा फेरिंग्स के ज्वाइंट पे, ठीक है, और डार्सोलेटरल स्थित होती है। सेरेब्रल गैंग्लियन कहाँ था, ये बकल मास के डार्सोलेटरल साइड में था। और ये कहाँ था बकल गैंग्लियन, ये बकल मास और फेरिंग्स के ज्वाइंट के पास स्थित होता है। प्यूरोपीडल गैंग्लियन ये भी वन पेयर होती है। प्यूरोपीडल गैंग्लियन जो इनकी पोजीशन क्या होती है, यह एक जोड़ा बकल मास के वेंट्रोलेटरल साइड में स्थित होता है, यानी प्यूरोपीडल गैंग्लियन कहाँ पे है, वेंट्रल लेटरल साइड में हो गया।
और जो प्यूरोपीडल है तो इनमें दो गैंग्लियन जो है वो जुड़े हुए हैं, एक प्लूरो दूसरा पीडल। तो बाहर की तरफ जो है वो क्या हो गया? प्लूरो, और अंदर की तरफ जो गैंग्लियन जुड़े हैं वो क्या हो गया? पीडल गैंग्लियन। यानी दो गैंग्लियन जो लगे हुए हैं इस तरह से, इस तरह से दो गैंग्लियन जो है ये जुड़े हुए हैं। तो जो बाहर की इस साइड है ये क्या हो गया? प्लूरो, और अंदर के साइड वाले गैंग्लियन जो है वो क्या हो गया? पीडल गैंग्लियन हो गया। अभी डायग्राम से हम आपको बता देंगे तो आप क्लियर हो जाएगा। तो प्यूरोपीडल जो गैंग्लियन है ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं? प्लूरोपीडल गैंग्लियन, गैंग्लियोनिक मास बना लेते हैं, और इन्हें ही क्या बोलते हैं? प्यूरोपीडल गैंग्लियन बोलते हैं। नेक्स्ट गैंग्लियन क्या है? सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लियन। तो सुप्रा इंटेस्टाइनल, सुप्रा जो है, आ, आ, क्या बता रहा है? ऊपर से अगर जाते हैं तो ये क्या है? ये गैंग्लियन कहाँ पे स्थित होते हैं? ये सिंगल स्पाइंडल शेप्ड होते हैं, यानी सिर्फ एक ही गैंग्लियन होगा और शेप कैसा होगा? स्पाइंडल शेप, यानी तुर्क रूप का होगा। और वो कहाँ लगे होंगे? लेफ्ट साइड लगे रहेंगे, यानी बाएं साइड स्थित होते हैं। किसके? प्यूरोपीडल गैंग्लियन के पीछे, ठीक है, उससे बाएं साइड प्यूरोपीडल गैंग्लियन के पीछे यानी नीचे की तरफ जो है वो क्या लगा रहेगा? सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लियन होते हैं। विसरल गैंग्लियन कहाँ हो जाएगा? विसरल गैंग्लियन जो है वो विसरल मास यानी सबसे निचले सिरे पे आ, जो पाइला है उसके विसरल मास के साइड में, विसरल मास की तरफ लगे होंगे। तो विसरल मास के नीचे सिरे में पाई जाने वाली दो स्पाइंडल शेप रचना है और ये दो स्पाइंडल शेप रचनाएं आपस में जुड़ जाती हैं। मीन्स इस तरह से ये स्पाइंडल शेप इस तरह से एक रचना होगी, दूसरी स्पाइंडल शेप ये रचना होगी, तो इस तरह से ये जुड़ जाएंगे। तो ऐसे क्रॉस टाइप का या ये इस तरह से रचना दिखाई देगी। कहाँ पे? विसरल मास, जहाँ पाइला का विसरल मास है वहाँ पे। इसलिए इस गैंग्लिया को क्या बोला गया? विसरल गैंग्लियन बोला गया। तो कहाँ पे होते हैं विसरल गैंग्लियन? ये विसरल मास के निचले सिरे में पाई जाने वाली स्पैंडल शेप्ड रचना है। अब कनेक्टिव क्या क्या होती है? इनमें पांच कनेक्टिव होते हैं। कौन कौन से? दो तो होंगी सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव, ठीक, दो कौन सी निकली? सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव, और दो क्या होंगी? सेरिब्रो पीडल कनेक्टिव। यानी कि प्यूरोपीडल गैंग्लियन था तो एक प्यूरल के साथ जुड़ी रहेगी सेरिब्रल और प्यूरल, और दूसरी सेरिब्रल और पीडल के साथ जुड़ी होती है। तो कनेक्टिव कौन सी हो गई? टू, दो पे, दो होगी या वन पेयर होगी क्या? सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव। दूसरा क्या होगी? सेरेब्रो पीडल कनेक्टिव। नेक्स्ट क्या होगी? सेरेब्रो बकल कनेक्टिव, ठीक है, जो किससे जुड़ी होंगी? सेरेब्रल गैंग्लिया और बकल गैंग्लिया से।
और नेक्स्ट क्या होंगी फिर? इंफ्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव, यानी ये किससे जुड़ी होंगी? इंफ्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव से। और नेक्स्ट क्या है? सुप्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव। तो ये पांच कनेक्टिव कौन कौन से हो गए आपके? Cerebro cerebropleural connective, cerebropedal connective, cerebrobuccal connective, supra intestinal connective और सुप्रा इंफ्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव। ठीक, तो एक सुप्रा इंटेस्टाइनल होगी और एक इंफ्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव होगी। कमिश्योर कितने होते हैं? तीन कमिश्योर होता है। एक कौन सा? सेरिब्रल कमिश्योर, दूसरा क्या है? पीडल कमिश्योर, तीसरा क्या है? बकल कमिश्योर। तो अब कनेक्टिव और कमिश्योर में यह क्या डिफरेंस है, आप यहाँ पे ये समझ ले जाइए कि गैंग्लियन किसे कहते हैं, कनेक्टिव किसे कहते हैं और कमिश्योर किसे कहते हैं। फिर इनकी पोजीशन आपको हम दिखा देंगे। तो गैंग्लियन जो है कई नर्व्स आके जहाँ पे मिलती है या वहाँ से ओरिजिन ओरिजिन होती हुई दिखाई देगी, तो वो वहाँ पे एक जो जॉइन सब बन जाता है, मास बन जाता है वहाँ पे, कई का जंक्शन समझ लीजिए कि कई नर्व का जंक्शन जो होता है वो क्या कहलाता है? गैंग्लियन। सपोज़ करिए कि ये एक टेंटिकल से आई, एक नर्व आइज से आई, एक नर्व क्या है आपकी नेक्स्ट टेंटिकल से आई, तो यहाँ पे एक ऐसा मास बन जाता है, तो ये क्या कहलाता है? गैंग्लियन। आती हुई या यहाँ से ओरिजिन होती है, ये आपको ओरिजिन होती हुई लगेगी कि यहाँ से एक आई में गई, एक टेंटिकल्स में गई, एक नेक्स्ट टेंटिकल्स में गई, तो या तो मिलती हुई या ओरिजिन जहाँ से होती है वहाँ पे ये जो है जंक्शन पे क्या बोला जाता है, उसे गैंग्लियन बोलते हैं। ठीक, अब कनेक्टिव किसे कहते हैं? कनेक्टिव बोलते हैं जब दो डिफरेंट गैंग्लियन को जोड़ने वाली नर्व्स होती हैं तो उन्हें बोलेंगे कनेक्टिव। जैसे सेरेब्रल गैंग्लियन और पीडल गैंग्लियन को जोड़, जो नर्व्स जोड़ेगी, तो एक सेरेब्रल हो गया, एक पीडल हो गया, तो इन दो डिफरेंट हो गए, तो इनके जोड़ने वाली नर्व्स को क्या बोलते हैं? कनेक्टिव। यानी दो डिफरेंट गैंग्लियन को जोड़ने वाली नर्व्स जो है, नर्व फाइबर या नर्व जो है उस क्या बोलते हैं, उसे कनेक्टिव बोलते हैं। अब कमिश्योर किसे बोलते हैं? कमिश्योर भी नर्व है और जब सेम गैंग्लियन को जो नर्व जोड़ती है उस नर्व को क्या बोलते हैं? कमिश्योर। जैसे सेरेब्रल गैंग्लियन और सेरेब्रल, सपोज करिए ये सेरेब्रल गैंग्लियन है, ये सेरेब्रल गैंग्लियन है, जब इनको सेम, ये भी सेरेब्रल है, ये भी सेरेब्रल है, तो जब सेम गैंग्लियन को जो नर्व जोड़ेगी तो इन्हें क्या बोलेंगे? कमिश्योर बोलेंगे। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा गैंग्लियन किसे कहते हैं। नर्व्स, कई नर्व्स आके जो बीच में जंक्शन बन जाती है उन जंक्शन को बोलते हैं गैंग्लियन। कनेक्टिव क्या हो गए? जब दो डिफरेंट गैंग्लियन को जोड़ने वाली नर्व्स होती हैं उन्हें बोलते हैं कनेक्टिव। और कमिश्योर क्या हो गया? सेम गैंग्लियन को जोड़ने वाली नर्व्स को बोलते हैं कमिश्योर। अब यहाँ पे देखिए कनेक्टिव क्या हो गए? सेरिब्रल सेरिब्रो और प्यूरल, तो दो डिफरेंट गैंग्लियन, एक सेरिब्रो सेरिब्रल गैंग्लियन है और दूसरा क्या है, प्यूरल गैंग्लियन है। तो सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव इसी नाम से बन गया सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव। यहाँ पे कौन से जुड़ रहे हैं, सेरिब्रो पीडल, तो एक सेरिब्रल गैंग्लियन है, एक पीडल गैंग्लियन है, तो दो डिफरेंट गैंग्लियन है, तो इसलिए इस ना इसका क्या नाम हो गया, सेरेब्रोपीडल कनेक्टिव। यानी जो डिफरेंट गैंग्लियन होते हैं उन्हीं के नाम से ही उनके कनेक्टिव नाम होते हैं, कनेक्टिव का नाम होता है। नेक्स्ट क्या है, इंफ्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव। ये किससे जुड़ेंगी, इंफ्रा इंटेस्टाइनल जो है कनेक्टिव, यानी प्यूरोपीडल गैंग्लियन को जोड़ते हैं, प्यूरोपीडल गैंग्लियन जोड़ते हैं यहाँ पे। सुप्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव ये क्या है, पीडल गैंग्लियन और सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लियन को जोड़ने वाली कनेक्टिव होती है। तो इंफ्रा जो होती है वो इंटेस्टाइन के नीचे से जाती है और सुप्रा इंटेस्टाइनल जो होती है वो इंटेस्टाइन के ऊपर से जाती है। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस हो गया, इंफ्रा इंटेस्टाइनल और सुप्रा इंटेस्टाइनल में इंफ्रा जो है वो इंटेस्टाइन के नीचे से जाएगी और सुप्रा जो इंटेस्टाइनल कनेक्टिव है वो इंटेस्टाइन के ऊपर से जाएगी। तो ये डिसेक्शन में बहुत ध्यान से निकालना होता है क्योंकि वो ऊपर से गई होती है, जैसे ही आपने खींचा तो इंटेस्टाइन से वो टूट जाएगी, तो इसलिए इसे बहुत ध्यान से कट करके नीचे से निकालना होता है। ठीक है, कमिश्योर जो है वो कौन से कमिश्योर होंगे, तीन कमिश्योर हो गए, सेरिब्रल कमिश्योर। तो कमिश्योर मैंने बताया कि सेम गैंग्लियन, तो यानी यहाँ पे दो सेरिब्रल गैंग्लियन है, उन दोनों को आपस में जोड़ने वाली नर्व्स क्या कहलाएगी, सेरिब्रल कमिश्योर। यानी दोनों सेरिब्रल गैंग्लियन जो है एक नर्व से जुड़े रहेंगे तो सेरिब्रल कमिश्योर। पीडल कमिश्योर यानी दोनों पीडल गैंग्लियन को आपस में जोड़ने वाली नर्व्स क्या कहलाती है, पीडल कमिश्योर। और बकल कमिश्योर यानी दोनों बकल गैंग्लियन को जोड़ने वाली नर्व्स जो है वो क्या कहलाएगी, बकल कमिश्योर कहलाएगी। तो अब इसको डायग्राम से देख लीजिए तो और आपको क्लियर हो जाएगा। ये पाइला का NOURVOUS SYSTEM है। तो यहाँ पे आ, देख रहे हैं आप ये और ये, ये क्या है, सेरिब्रल गैंग्लियन है। ये इसका राइट सेरिब्रल गैंग्लियन और ये तिकोना सा जो पार्ट है ये क्या है, लेफ्ट सेरिब्रल गैंग्लियन। तो राइट सेरिब्रल गैंग्लियन और लेफ्ट, लेफ्ट सेरिब्रल गैंग्लियन दोनों से तीन तीन नर्व्स निकलती हैं। एक कहाँ जाएगी, फर्स्ट आईज में जाएगी, दूसरी कहाँ जाएगी टेंटिकल, फर्स्ट टेंटिकल्स, और तीसरी कहाँ जाएगी, जो तीसरी नर्व्स है ये सेकंड टेंटिकल्स में जाती है। तो दोनों सेरेब्रल गैंग्लियन से तीन तीन नर्व्स जो है वो आईज में first tentacle and second tentacles में नर्व्स गई हुई हैं।
अब सेरिब्रल गैंग्लियन और ये भी सेरिब्रल गैंग्लियन है, इन दोनों को जोड़ने वाली ये नर्व्स जो है वो क्या कहलाती है, सेरिब्रल कमिश्योर, क्योंकि सेम गैंग्लियन है, ये भी सेरिब्रल है, ये भी सेरिब्रल है, यानी लेफ्ट सेरिब्रल और राइट सेरिब्रल को जोड़ने वाली नर्व्स जो है वो क्या कहलाई, कमिश्योर होती है। ठीक, इनकी पोजीशन कहाँ थी सेरिब्रल गैंग्लियन, डार्सोलेटरल साइड में थी, यानी बकल मास के डार्सोलेटरल साइड में ये सेरिब्रल गैंग्लियन जो है मिलेगा आपको। जैसे ही आप पाइला के हेड ऑपरकुलम देखा होगा, ऑपरकुलम साइड से इस तरह से जो है ऑपरकुलम के हेड जैसे ही निकालेंगे तो वहाँ पे हेड के पास जो है यहाँ पे मिले। जैसे आप मेंटल की कवरिंग हटा के और हेड को ओपन करेंगे वहाँ पे स्किन, तो क्या मिलेगा, सेरेब्रल गैंग्लियन मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या था, प्यूरोपीडल गैंग्लियन। तो इसमें दो गैंग्लियन है, एक क्या है बाहर की तरफ ही इस तरह से ये, ठीक है, ये इस तरह से दो गैंग्लियन लगे हैं और ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, गैंग्लियोनिक मास बना ले रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ प्यूरोपीडल, तो बाहर की तरफ क्या है, ये आपका प्यूरो गैंग्लियन है और अंदर की तरफ क्या है, पीडल गैंग्लियन है। तो इसको जोड़ने वाली ये नर्व्स, ठीक है, ये सेरिब्रल है और सेरिब्रल के जस्ट वेंट्रल साइड में नीचे जो है यहाँ पे सेरिब्रल गैंग्लियन के बकल मास के डोर्सल साइड में और इसके सेरिब्रल गैंग्लियन के वेंट्रल साइड में क्या होगा, बकल गैंग्लियन यहाँ पे लगा रहता है। ठीक है, तो अब ये सेरिब्रल से ये जोड़ने वाली ये आपका प्यूरोपीडल गैंग्लियोनिक मास हो गया या प्यूरोपीडल गैंग्लियन भी इसे बोलते हैं। तो यहाँ से ये जोड़ने वाली एक ये नर्व्स देख रहे हैं आप, ये क्या है, सेरि चूँकि सेरिब्रल को जोड़ रही है और क्या आप जोड़ रही है, प्लूरल को जोड़ रही है, तो सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव, ये क्या हो गया, सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव हो गया। ये सेरिब्रल को जोड़ रही है और प्यूरल को जोड़ रही है तो सेरिब्रो प्यूरल कनेक्टिव हो गया। ये वाली क्या हो गई, सेरिब्रोपीडल कनेक्टिव हो गया, यानी किसको जोड़ी, सेरिब्रो और पीडल को जोड़ रही है, तो ये क्या हो गया, सेरिब्रोपीडल कनेक्टिव हो गया। ठीक, तो ये प्यूरोपीडल गैंग्लियोनिक मास हो गया। इन दोनों को जोड़ने वाली क्या हो गया, पीडल कमिश्योर हो गया, यानी पीडल गैंग्लियन पीडल गैंग्लियन को आपस में जोड़, यानी दोनों क्या है, सेम है, ये भी पीडल है और ये भी पीडल है, तो ये क्या हो जाएगा, कनेक्टिव नहीं होगा, क्या होगा, कमिश्योर होगा। तो ये क्या हो गया, पीडल कमिश्योर हो गया। ठीक, अब यहाँ से ये आप देख रहे हैं प्यूरल गैंग्लियन से कहाँ पे जोड़ रही है, पीडल गैंग्लियन से जो है पीडल गैंग्लियन जोड़ रही है इंटेस्टाइनल, यानी इंटेस्टाइन के नीचे की तरफ पड़ी रहती है, तो ये क्या हो गई, इंफ्रा इंटेस्टाइनल नर्व्स हो गई।
फिर प्यूरल गैंग्लियन से कहाँ पे जुड़ी है? सुप्रा इंटेस्टाइन इंटेस्टाइनल एक नर्व जाती है, यानी इंटेस्टाइन के ऊपर से एक नर्व जाती है। तो ये क्या हो गई? सुप्रा इंटेस्टाइनल नर्व हो गई। सिंगल सिंगल ये होंगी, ठीक है। और यहाँ पे एक त्रिभुजाकार यानी स्पैंडल शेप का स्वेलन पार्ट होता है, जिसे क्या बोलते हैं? सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लियन बोलते हैं। नीचे की तरफ क्या होगा? नीचे की तरफ जो है विसरल गैंग्लियन होगा, यानी ये स्पैंडल शेप दो जो विसरल गैंग्लियन है, लेकिन आपस में वो जुड़ी हुई रचना दिखाई देते हैं, यानी इस तरह से आपको दिखाई देगा, जुड़ जाएंगे। तो ये स्पैंडल शेप ऐसे जुड़ी हुई रचना होती है, ये क्या है? विसरल गैंग्लियन हो गया। अब ये जो है यहाँ पे ये इससे जुड़ी है, तो ये क्या हो गया? प्यूरो आ, ये प्यूरल और इन ये सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लियन है, तो ये क्या हो जाएंगी? प्यूरल सुप्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव। और ये और ये ये वाली क्या हो जाएंगी? ये क्या है? सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लियन है। ये क्या है? विसरल गैंग्लियन है। तो ये क्या हो गई? सुप्रा इंटेस्टाइनल विसरल कनेक्टिव, यानी दोनों गैंग्लियन के नाम से ये नर्व्स का नाम होता है। तो ये क्या हो गया? सुप्रा इंटेस्टाइनल गैंग्लियन। ये क्या हो गया? विसरल गैंग्लियन। तो सुप्रा इंटेस्टाइनल विसरल कनेक्टिव हो गया। ठीक, इसी तरह ये हो जाएगा प्यूरल सुप्रा इंटेस्टाइनल विसरल कनेक्टिव। ठीक है, तो ये क्या ये किससे जुड़ा है? इंफ्रा इन से जुड़े हैं, तो इंफ्रा इंटेस्टाइनल विसरल कनेक्टिव। तो ये तो इनका NERVOUS SYSTEM था। अब इसमें आपको ब्लैक पेपरिंग करने को भी मिलती है। तो जब ये पाइला में ओपन करेंगे तो छोटा-छोटा इस तरह से आप पतले पतले से पेपर, ब्लैक पेपर कट कर लेंगे और फॉर्सेप से उठा के धीरे से इसमें नीडल्स की हेल्प से इस नर्व पे आपको गैंग्लियन पे नहीं लगाना है, क्योंकि गैंग्लियन तो उसमें फिक्स होगा। तो क्या होगा, आपको यहाँ पे जितनी नर्व्स हैं या कमिश्योर है वहाँ पे नीचे से इस तरह से यहाँ पे इस तरह से लगा देना है आपको। ठीक है, अंदर इस तरह से लगा दीजिए या इस तरह से लगा दीजिए। तो ये ब्लैक पेपरिंग इस तरह से आपको करनी होगी। तो क्या-क्या निकालना हो गया? गैंग्लियन निकालने हो गए, नर्व्स निकालनी हो गई, और क्या निकालना हो गया? कमिश्योर निकालने हो गए। तो गैंग्लियन क्या कौन कौन से हो गए आपके? Cerebral ganglion, pleuropedal ganglion, supraintestinal ganglion और विसरल गैंग्लियन हो गया। और नर्व्स कमिश्योर क्या हो गए? बकल कमिश्योर, यहाँ पे एक बकल गैंग्लियन होगा तो बकल कमिश्योर हो गया, सेरेब्रल कमिश्योर हो गया और पीडल कमिश्योर हो गया, ये कमिश्योर हो गए। और कनेक्टिव में क्या हो गए? सेरेब्रो प्योर पीडल कनेक्टिव और क्या हो गया आपका? पीडल और सुप्राइंटेस्टाइनल कनेक्टिव और सुप्राइंटेस्टाइनल विसरल कनेक्टिव हो जाएंगे। फिर इंफ्रा इंटेस्टाइनल विसरल कनेक्टिव और क्या निकालना है आपको? इंफ्रा इंटेस्टाइनल नर्व जो इंटेस्टाइन के नीचे से गई होगी और इसके बाद से जो इंटेस्टाइन के ऊपर से जा रही है उसे क्या कहेंगे? सुप्रा इंटेस्टाइनल नर्व्स निकालना है। यहाँ पे क्या है? यहाँ पे गोल सा बकल मास होगा जिसके अंदर क्या होगा? रेडुला होगा, तो वो भी आपको निकालना होता है। रेडुला भी देख लीजिए यहाँ पे इस तरह से एक स्टेप पट्टी होती है, ठीक है, ये इस तरह से स्टेप होती है, यहाँ पे इस तरह ऐसे ऐसे तीत लगे रहते हैं, ये तीत लगे रहते हैं। तो ये काइटिनस पार्ट होता है, काइटिनस जो है पार्ट है, स्टेप है। तो ये ब्राउन कलर का किसके अंदर रहेगा, ये बकल मांस के अंदर रहता है। तो इसको आपको ओपन करके निकालना होगा, इसकी स्लाइड बनानी होती है। तो इस पर सेवन जो है वो तीत इस तरह से लगे रहते हैं। तो ये रेडुला आपको आ, निकालना होता है। तो आपके क्या क्या गैंग्लियन हो गए, एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए। Cerebral ganglion, buccal ganglion, pleuropedal ganglion, supra intestinal ganglion और विसरल गैंग्लियन। और कनेक्टिव कितने हो गए आपके, सेरिब्रो पीडल सेरिब्रोप्यूरल कनेक्टिव दो, दो क्या होंगे सेरेब्रोपीडल कनेक्टिव, और दो क्या होंगे सेरेब्रो बकल कनेक्टिव, और तीसरा क्या हो गया इंफ्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव, और पांचवा क्या हो गया आपका सुप्रा इंटेस्टाइनल कनेक्टिव। कमिश्योर कितने हो गए, तीन कमिश्योर हो गए, कौन से, सेरेब्रल कमिश्योर, पीडल कमिश्योर और बकल कमिश्योर। तो ये इनका पाइला का NERVOUS SYSTEM था। आप लोग डायग्राम बना लीजिए और नोट कर लीजिए। Thank you.